नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raghav palm analyst पर। अगर आप भी अपने पाम का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ दिया है, आप उस पर संपर्क करके अपने पाम की वीडियो बनवा सकते हैं। एक और ज़रूरी सूचना आप सभी व्यूअर्स के लिए, अगर आप Stock Market, बिजनेस या फिर फाइनेंशियल नॉलेज में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे दूसरे YouTube channel learn and earn पर विजिट कर सकते हैं और इस पर जाकर आप Stock Market, बिजनेस और फाइनेंशियली भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल पर विजिट करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये एक फीमेल राइट हैंड पाम है, इनकी उम्र 37 इयर्स है और इनका सवाल था कि मेरा करियर कैसा होगा या फिर गवर्नमेंट जॉब के कोई चांस है या फिर नहीं। दोस्तों, इनके जितने भी क्वेश्चन थे सारे मनी रिलेटेड क्वेरीज थी। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस पाम का एनालिसिस करके पामिस्ट्री के बारे में कुछ नया सीखने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इनका डाउट था कि जब मैं इनके पाम का एनालिसिस करने के लिए इनका राइट हैंड मांगा तो उन्होंने पूछा कि फीमेल्स का तो लेफ्ट हैंड देखा जाता है, आप राइट हैंड क्यों मांग रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये विषय ऐसा है कि अगर इस पर मैं चर्चा करूं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, फिर भी मैं आपको शॉर्ट में समझाने की कोशिश करता हूं। अगर हम आज से 20 से 30 साल पहले की बात करें तो ऐसा देखा जाता था कि ज़्यादातर स्त्रियां हाउसवाइफ ही होती थी। मैं ये नहीं कह रहा सब, लेकिन ज़्यादातर यानी 90% स्त्रियां हाउसवाइफ ही हुआ करती थी। देखिए दोस्तों, जब भी किसी के करियर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देखी जाती है तो उसका सीधा हाथ देखा जाता है, और जब भी किसी की family relations, life partner relations या फिर मनी से को छोड़कर जितनी भी सारी चीज़ें देखी जाती हैं तो लेफ्ट हैंड में देखी जाती है। तो पहले के ज़माने के हमारे जो पामिस्ट्री के बड़े-बड़े विद्वान थे तो वो स्त्रियों का उल्टा हाथ देखा करते थे, क्योंकि उस टाइम में स्त्रियों को मनी और रिलेटेड, मनी रिलेटेड या करियर से रिलेटेड कंसल्टेंसी नहीं करानी होती थी, और पुरुष जाति अपना सीधा हाथ दिखवाते थे क्योंकि उनको ज़्यादातर इसी चीज़ों में इंटरेस्ट रहता था। लेकिन दोस्तों, अब समय बदल चुका है, समय के साथ साथ पामिस्ट्री भी बदली है। आज के दौर में महिलाएं पैसे और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के मामले में पुरुषों के बराबर हैं। तो मेरे जितने भी फीमेल्स व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर्स हैं, मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि अगर आपको मेरे से या फिर किसी और से भी अपना career and money related consultancy करानी है तो आप अपना राइट हैंड दिखाएं और बाकी सारी चीज़ों के लिए आप अपना लेफ्ट हैंड दिखाएं। इनका क्वेश्चन भी मनी और करियर रिलेटेड था तो इसलिए मैंने इनका राइट हैंड मांगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी किए इनके पाम का एनालिसिस शुरू करते हैं। अगर आप देखेंगे इनके शुक्र पर्वत की तरफ तो शुक्र पर्वत मुझे नॉर्मल दिख रहा है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो शुक्र पर्वत पर मुझे काफ़ी सीधी रेखाएं दिख रही हैं और ये कुछ इस प्रकार का जाल बना रही हैं। दोस्तों, जब इस प्रकार का जाल शुक्र पर्वत पर पड़ता है बस सॉरी बनता है तो ये दिखाता है कि ऐसा इंसान अगर कोई भी काम करने चले या फिर कोई भी नया बिजनेस शुरू करे या फिर कहीं भी जॉब करने भी जाए तो दोस्तों सौ अड़चने पहले आ जाती हैं। ऐसे इंसान का कोई भी काम एक बार में नहीं बनता, उसको एक काम करने के लिए भी तीन से चार बार संघर्ष करना पड़ता है, तब जाके ऐसे इंसान का एक काम बन पाता है। और दोस्तों शुक्र पर्वत नॉर्मल है तो ऐसे इंसान को घर, गाड़ी, बंगला, पैसा, मकान सब कुछ चाहिए होता है और इसके लिए व्यक्ति मेहनत भी काफ़ी ज़्यादा करता है। बाकी इनका शुक्र पर्वत मुझे नॉर्मल दिख रहा है। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो आप देख सकते हैं चंद्र पर्वत पर मुझे एक मोल दिख रहा है, तो ये दिखाता है कि इनको चंद्र पर्वत के नेगेटिव प्रभाव देखने को मिल जाएंगे। वो नेगेटिव प्रभाव कुछ इस प्रकार हैं दोस्तों। ऐसे व्यक्ति की निर्णय शक्ति थोड़ी ठीक नहीं होती, ऐसा व्यक्ति सही समय पर गलत निर्णय ले लेता है और बाद में उसे पछतावा होता है कि उस समय पर वो निर्णय ले लिया होता तो काफ़ी अच्छा होता। बाकी चंद्र पर्वत साइज से ठीक है, लेकिन इस पर मोल इसके चंद्र पर्वत के नेगेटिव प्रभाव को दिखाता है। बाकी दोस्तों इनका बाहरी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो ये दिखाता है कि ऐसे इंसान की कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी नॉर्मल होती हैं। किसी भी अजनबी व्यक्ति से पहली बार मिलते हैं तो उस पर अपने पर्सनैलिटी की छाप छोड़ जाते हैं। और देखिए दोस्तों, ऐसा बाहरी मंगल दिखाता है कि जब व्यक्ति का बुरा समय आता है। दोस्तों हर इंसान का ज़िंदगी में कभी ना कभी अच्छा समय आता है और कभी ना कभी बुरा समय भी आता है। तो जब इंसान का बुरा समय आता है तो ऐसा इंसान अपनी परेशानियों से डरता नहीं है, डगमगाता नहीं है, अपने संघर्ष से लड़ता है और आखिर में जीत भी जाता है। तो दोस्तों इनका बाहरी मंगल मुझे अच्छा लगा। चंद्र पर्वत थोड़ा ख़राब है और शुक्र पर्वत पर ये सीधी खड़ी रेखाएं इनको नेगेटिव प्रभाव देंगी। दोस्तों इनका कहना था कि आप मेरा ये इनका राइट हैंड इनके लेफ्ट हैंड का भी एनालिसिस करिए। तो दोस्तों इसके बाद हम इनके लेफ्ट हैंड का एनालिसिस करेंगे। अगर हम बात करें इनके अंदरूनी मंगल के बारे में तो अंदरूनी मंगल नॉर्मल है, तो फिजिकल एनर्जी काफ़ी अच्छी होगी और किसी भी काम को करके जल्दी नहीं थकते होंगे। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो जाल बन रहा था इसके बाद इनकी रेखाएं कुछ इस प्रकार से जा रही हैं। और देखिए दोस्तों जब ऐसी रेखाएं हों हाथ में अंदरूनी मंगल पर, दोस्तों ये चिंता रेखा होती है। दोस्तों ये दिखाती है कि इंसान इंसान अब बिना बात के अगर खाली भी बैठे तो उसको अगर कोई प्रॉब्लम नहीं चल रही उसकी लाइफ में तो फिर भी ऐसा इंसान किसी ना किसी चीज़ की टेंशन लेता है, थोड़ा बहुत स्ट्रेस फील करता है दोस्तों। और अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा दिख रही हैं, बहुत ही ज़्यादा है। तो दोस्तों दिखाता है कि कभी ना कभी मतलब इनकी ज़िंदगी में हमेशा किसी ना किसी बात की टेंशन रहा करेगी, थोड़ा बहुत ये मेंटली प्रेशर इन पर रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो रेखाएं हैं ये यहाँ तक नहीं रुकी, ये काफ़ी आगे ज़्यादा जा रही है। दोस्तों जब उनकी जीवन रेखा पर आएंगे तब इसके बारे में डिस्कस करेंगे।
बाकी अगर देखें तो गुरु पर्वत मुझे नॉर्मल दिख रहा है, तो फैमिली का सपोर्ट नॉर्मल मिलेगा। और दोस्तों जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी धार्मिक बनते जाएंगे। और गुरु पर्वत पर मुझे एक भी लाइन नहीं दिख रही। बाकी दोस्तों अगर हम देखेंगे ये है इनका शनि पर्वत और ये काफ़ी दबा हुआ दिख रहा है, लेकिन इस पर देखेंगे एक रेखा मुझे ये दिख रही है और एक छोटी सी रेखा दिख रही है और ये इनकी हृदय रेखा है। तो दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसा इंसान अपने बुढ़ापे में नॉर्मल पैसा कमाता है और उसको बुढ़ापे में अब मतलब जो इनकी ओल्ड एज आएगी उसमें किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी अपना कमाया हुआ पैसा अपने हाथ में रहता है। लेकिन अगर हम ध्यान से देखेंगे शनि पर्वत दबा हुआ है। दोस्तों ऐसे इंसान को तीन नेगेटिव पॉइंट मिलते हैं। वो नेगेटिव पॉइंट कुछ इस प्रकार होते हैं दोस्तों, ऐसे इंसान का मैं जो मैंने यहाँ पर बताया संघर्ष काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर एक काम करने चले तो वो तीन या चार बार में बन आ, वो काम पूरा होता है। दूसरा दोस्तों ऐसे इंसान अगर अपनी ज़िंदगी में लोन ले लेते हैं तो वो उसे ज़िंदगी भर पट चुकाते रह जाते हैं। दोस्तों मैंने स्ट्रांगली सजेस्ट करूँगा कि ये या फिर इनकी फैमिली में कोई भी कभी भी लोन ना ले दोस्तों, उससे बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। तीसरा दोस्तों ऐसे इंसान के हर काम लेट होते हैं, यानी अगर फॉर एग्जांपल मैं बताऊँ, अगर ये कोई गाड़ी खरीदना चाहें तो जब तक पूरा शहर उसको चला के नहीं छोड़ देगा ये उस गाड़ी को नहीं खरीद पाएंगे। कुछ ऐसी कंडीशन ऐसा शनि पर्वत पैदा कर देता है। देखिए अगर हम ध्यान से देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि शनि पर्वत यहाँ से दबा हुआ है और यहाँ से ये उठा हुआ है। दोस्तों ये दिखाता है कि शनि पर्वत का झुकाव सूर्य की तरफ ज़्यादा है और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सूर्य और शनि आपस में शत्रु ग्रह हैं, इनकी आपस में बिल्कुल नहीं बनती। तो दोस्तों इन ये दिखाता है कि इससे पता चलेगा कि ऐसा इंसान थोड़ा आलसी होता है और सुबह जल्दी बिस्तर छोड़ने में ऐसे लोग थोड़ी दिक्कत महसूस करते हैं। यानी ऐसे लोगों को मैं नॉर्मली देखा गया है कि सूरज उगने के बाद ही ऐसे लोग सुबह उठ पाते हैं। बाकी शनि पर्वत यहाँ से दबा हुआ है तो ये इनको थोड़े बहुत नेगेटिव प्रभाव देगा। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो काफ़ी अच्छी विद्या रेखा मुझे दिख रही है। तो दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसे व्यक्ति एक सब्जेक्ट पर डीप स्टडी करने वाले होते हैं और ऐसे व्यक्ति अच्छे खासे एक्सपीरियंस होल्डर होते हैं। इनसे जो एज में छोटे लोग होते हैं वो इनसे काफ़ी अच्छी एडवाइस लेते हैं और जो उन, उनके छोटे लोगों के काम भी आती है। दोस्तों ऐसे लोगों की एडवाइस कभी भी व्यर्थ नहीं होती, ऐसे लोग जो भी एडवाइस देते हैं हमेशा काम ही आती है। दोस्तों सूर्य पर्वत भी मुझे हल्का सा यहाँ पर दबा हुआ दिख रहा है। तो दोस्तों ये दिखाता है कि समाज में ये जितना अपनी सोसाइटी सोसाइटी से एक्सपेक्ट करते होंगे कि मुझे इतना मान सम्मान इज्जत मिलनी चाहिए, वो उन्हें कहीं काफ़ी हद तक नहीं मिल पाती होगी, यानी थोड़ा बहुत फ़र्क आ ही जाता होगा। बाकी सूर्य रेखा मुझे दिख रही है दोस्तों, लास्ट में जब दो सूर्य रेखा हो जाए तो ऐसे ये इंसान में कन्फ्यूजन पैदा करती हैं, थोड़े समय तक ये इसको स्ट्रगल भी दिखाता है और ये दिखाता है कि ऐसे इंसान को अपनी ज़िंदगी का एम नहीं मिल पाता, यानी इंसान थोड़ा कंफ्यूज रहता है कि मुझे ये करना चाहिए या फिर ये करना चाहिए या फिर कुछ और करना चाहिए। ऐसा व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड होता है और उनमें ही थोड़ा कंफ्यूज रहता है कि उसे करना क्या है।
सूर्य रेखा पर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये एक मुझे काफ़ी अच्छा साइन दिख रहा है। दोस्तों, जब ये वी वाला साइन बन जाए हाथ में तो ये दिखाता है कि एक टाइम के बाद यानी नीचे से सूर्य रेखा डबल हो रही है और सूर्य पर्वत दबा हुआ है, लेकिन एक टाइम के बाद जब ये मैं इनको सूर्य के उपाय दूँगा, जब अगर ये उस उपाय को सच्चे मन से करते हैं तो इनको समाज में मान सम्मान, इज्जत, शोहरत, पैसा, फेम, दोस्तों सब कुछ मिलेगा। बाकी इनका बुध पर्वत नॉर्मल है, उस पर सीधी खड़ी लाइन दिखाती है कि वाणी मीठी होगी, बुढ़ापे में अच्छा पैसा कमाएँगे और दोस्तों ऐसे लोग बिजनेस माइंडेड भी पाए जाते हैं। इनके उंगलियां इस फोटो में क्लियर नहीं आ रही हैं तो इसके लिए हमें दूसरी पिक पर जाना पड़ेगा। इसमें साफ आ रही हैं। दोस्तों अगर हम बात करें इनकी उंगलियों की तो आप देख सकते हैं ये उंगली पास पास है और सीधी खड़ी है, लेकिन अगर आप देखेंगे कि इस उंगली में कितना ज़्यादा स्पेस बना हुआ है। दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसे लोगों की सोच काफ़ी ज़्यादा अलग होती है, यानी ये कभी-कभी ऐसे लोग ऐसी बात कर देते हैं कि नॉर्मल इंसान तो सोच भी नहीं सकता। दोस्तों कुछ इस प्रकार की ऐसे लोगों की सोच होती है। फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको बताऊं कि मान लीजिए अगर ये सौ लोगों के ग्रुप में खड़े हैं और 99 लोग इनसे आकर कहें कि आ, हमें राइट की तरफ जाना है, तो दोस्तों ऐसे लोग अपना दिमाग लगा के लेफ्ट की तरफ चले जाते हैं। दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसे इंसान अपने अलावा किसी की नहीं सुनते, जो उनका मन करता है बस वो करते हैं। और दोस्तों इनकी थिंकिंग जो ले, लेवल होता है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है और काफ़ी ज़्यादा अलग होता है। बाकी इनकी अगर हम देखें इनकी ये पिंकी फिंगर इस उंगली के फर्स्ट लाइन तक पहुंच रही है। दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसा इंसान मनी मैनेजमेंट में काफ़ी अच्छा होता है, यानी उसे पैसे को इन्वेस्टमेंट करना, पैसे को सेव करना, पैसे को किस तरह कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है, सेव करना है, सब बहुत अच्छी तरीके से आता है। दोस्तों ये दिखाता है कि कम्युनिकेशन स्किल्स भी काफ़ी अच्छी होती है ऐसे इंसान की। और दोस्तों इसकी वजह से मैंने सजेस्ट करूँगा कि इनकी फैमिली में जितना भी पैसा इनके घर में आता है ये खुद उसे इन्वेस्टमेंट करा करें या फिर अपने पास रखा करें, जिससे वो पैसा और ज़्यादा सेव होने लगेगा। बाकी अगर हम देखेंगे इनकी गुरु की उंगली इनकी सूर्य की उंगली से बड़ी जा रही है। ये इंसान में थोड़ी बहुत ईगो प्रॉब्लम लाता है। ऐसे इंसान, ऐसे व्यक्ति छोटी से छोटी बात को भी दिल पे ले लेते हैं और, और छोटी छोटी बातों को भी जल्दी बुरा मान जाते हैं। बाकी इनकी उंगली में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है। और अगर हम देखें कि ये इनकी शनि की उंगली है, ये सीधी जा रही है और दिख, ये दिखाती है कि इतनी अगर बड़ी होती है हाथ में सबसे ज़्यादा शनि की उंगली, तो ऐसा इंसान सच्चाई पसंद इंसान होता है। ऐसे इंसान को झूठ कभी पसंद नहीं आता।
अंगूठे की तरफ देखें तो अंगूठा काफ़ी ज़्यादा मुड़ा हुआ है। ये दिखाता है कि ऐसा इंसान का नेचर फ्रेंडली होता है और ऐसे लोग आ, किसी भी व्यक्ति से अच्छी खासी मित्रता थोड़े ही कम समय में कर लेते हैं। बाकी अंगूठे का सेकंड फ्लैंज मुझे नॉर्मल दिख रहा है तो कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर नहीं होगा, हमेशा अपने इंटरेस्ट को पहले प्रेफर करते होंगे। दोस्तों हाथ में धनुषाकार रेखा साफ साफ बनती दिखाई दे रही है। ये दिखाता है कि ऐसे इंसान मौका परस्त होते हैं, जीवन में जो भी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं उन्हें ग्रैब कर कर आगे बढ़ जाते हैं। दोस्तों अब चलते हैं इनकी रेखाओं की तरफ। इस फोटो में रेखा बिल्कुल ब्लर हो रही है तो इसके लिए हमें दूसरी पिक पर जाना पड़ेगा। दोस्तों अगर हम बात करें इनकी हृदय रेखा के बारे में तो आप देख सकते हैं कि इनकी हृदय रेखा निकली और ये गुरु पर्वत की तरफ जा रही है। दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसे इंसान आदर्शवादी जीवन जीने वाले व्यक्ति होते हैं। ऐसे लोगों ने अपनी ज़िंदगी में कुछ उसूल बनाए होते हैं जिनके नियमों का वो हमेशा पालन करते हैं। दोस्तों और इनकी हृदय रेखा ये दिखाती है कि थोड़ा दया भावना वाला नेचर होगा ऐसे लोगों का। और ये दिखाता है दोस्तों इस रेखा की वजह से ये थोड़े भावुक होकर अपने मित्रों एवं रिश्तेदारों को पैसा देंगे जो कि वापस लौटकर नहीं आएगा। दोस्तों यहाँ पर हल्की सी ये रेखा डबल हो रही है तो ये शो करता है कि थोड़ी लगभग एज होगी ये इनकी 45 के बाद थोड़ा ये आ, इनको बीपी की समस्या रह सकती है, शुगर हो सकता है, कुछ इस तरह की ये इंडिकेशन देता है। बाकी दोस्तों ये दिखाता है कि थोड़ा दिमागी प्रॉब्लम से भी थोड़ा मेंटल प्रेशर लेने लगेंगे, लेकिन इतनी बड़ी कोई ये आ, बुरी बात नहीं है, इतना तो नॉर्मल होता है सबके हाथ में। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन के बारे में तो आप देख सकते हैं कि इनकी माइंड लाइन कुछ इस प्रकार निकल रही है और ये काफ़ी अच्छी चलती जा रही है। दोस्तों ये दिखाता है कि जब माइंड लाइन झुकना शुरू हो जाती है तो इस इंसान की, ऐसे इंसान की समझदारी उम्र के साथ साथ बढ़ती जाती है। ऐसे इंसान हर चीज़ में लॉजिक ढूंढते हैं, इंटेलिजेंस लेवल उम्र के साथ साथ बढ़ता जाएगा, नए नए एक्सपीरियंस आएंगे जिनसे काफ़ी समझदार बनते जाएंगे। और दोस्तों बाकी इनकी हृदय रेखा अगर सॉरी माइंड लाइन देखें तो काफ़ी अच्छी है, इसमें मुझे कोई ज़्यादा दिक्कत महसूस नहीं हो रही है। दोस्तों अगर हम चलते हैं इनकी जीवन रेखा की तरफ, ये है इनकी जीवन रेखा। और अगर हम देखें तो दोस्तों शुरू में जीवन रेखा इतनी अच्छी नहीं है तो इनको अपनी शुरुआती जीवन में थोड़ा संघर्ष करना पड़ता रहा होगा या फिर तो इनको अपनी ज़िंदगी का लक्ष्य नहीं मिल पाया होगा। कुछ थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न और थोड़ा बहुत स्ट्रगल ऐसी जीवन रेखा दिखाती है। लेकिन दोस्तों अगर हम इनकी एज थर्टी सेवन है और हम देखें तो इनकी जीवन रेखा पर बार बार राहु रेखाओं का वार हो रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। दोस्तों ये दिखाता है कि जब हाथ में राहु रेखा आती है तो ऐसा इंसान अपने वर्त, वर्तमान समय में दिखाता है कि ऐसे इंसान की नेगेटिव ऊर्जा काफ़ी ज़्यादा इंसान को प्रभावित कर रही है। व्यक्ति उलझन में रहता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में संघर्ष भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है जब भी राहु रेखा ऐसे जीवन रेखा को काटती है। दोस्तों, ये काफ़ी सारी हैं और बहुत ही ज़्यादा है। दोस्तों, ये दिखाता है कि व्यक्ति की निर्णय लेने की क्षमता धीरे धीरे कम होती है। सबसे पहला प्रभाव राहु रेखाओं का व्यक्ति के मन और एवं मस्तिष्क पर पड़ता है। दिमाग से किसी ना किसी बात को लेकर उलझन व्यक्ति के दिमाग में रहती है। दूसरा इसका प्रभाव व्यक्ति के स्वास्थ्य पर पड़ता है। दोस्तों कभी कभी ये राहु रेखा व्यक्ति को आ, उसके फ़िज़िकल हेल्थ को भी प्रभाव डालती हैं और व्यक्ति शारीरिक स्वास्थ्य से और मानसिक स्वास्थ्य से दोनों से परेशान रहता है। दोस्तों, तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है व्यक्ति की फाइनेंशियल कंडीशन पर, यानी व्यक्ति को कन्फ्यूज़न रहती है। दोस्तों, अगर कोई ऐसा इंसान कोई बिज़नेस कर रहा होगा और कोई राहु रेखा इस तरह से आ जाए तो व्यक्ति को भारी नुकसान झेलना भी पड़ सकता है। तो दोस्तों, व्यक्ति की फाइनेंशियल कंडीशन पर भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल डालती हैं। और दोस्तों, चौथा इसका प्रभाव पड़ता है व्यक्ति की डेवलपमेंट पर, यानी व्यक्ति की जितनी कैपेबिलिटी है, इनकी जितनी कैपेबिलिटी है उस हिसाब से इनको रिजल्ट नहीं मिल पाता होगा, यानी ये जितना कर सकते हैं उससे इनको कम ही रिजल्ट इनको मिलता होगा। तो दोस्तों, राहु रेखा मेनली शो करती हैं कि थोड़ा बहुत पैसे का नुकसान या फिर कोई छोटी मोटी बीमारी। दोस्तों, जितनी बड़ी राहु रेखा होगी उतनी ज़्यादा व्यक्ति को दिक्कत महसूस होती है। इनके हाथ में काफ़ी बड़ी बड़ी राहु रेखा है, इस फोटो में नहीं दिख रही है क्योंकि ये इन्होंने अपना हाथ थोड़ा फैला लिया है। अगर ये अपने हाथ को सिकोड़ेंगे या फिर थोड़ा बहुत इसको आ, मोड़ के देखेंगे तो ये राहु रेखा काफ़ी ज़्यादा स्पष्ट इनको दिखने लगेंगी। दोस्तों, राहु रेखा बहुत ज़्यादा है तो ये इन्होंने इनके सवाल थे इनके करियर से रिलेटेड। दोस्तों, जब हाथ में राहु रेखा इतनी ज़्यादा हो तो ऐसा इंसान कुछ भी काम कर ले, कोई बिजनेस कर ले, कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर ले या फिर कोई भी प्राइवेट जॉब कर ले, हर चीज़ में दिक्कत एवं स्ट्रगल आती ही आती है। तो सबसे पहले मैं कहूँगा कि ये राहु रेखाओं के उपाय करें, फिर ये आगे किसी चीज़ के बारे में सोचें, तब इनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दोस्तों, ये राहु रेखा काफ़ी ज़्यादा है और ये एक एज एक एज के बाद ख़त्म हो रही है। वो एज होगी लगभग इनकी दोस्तों फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव का दिन के जीवन में कोई राहु रेखा नहीं है। तो थोड़ा बहुत स्ट्रगल जो भी है वो फिफ्टी फाइव तक है। फिफ्टी फाइव के बाद इनके जीवन में काफ़ी ज़्यादा शांति महसूस हो रही है। लेकिन दोस्तों, इन राहु रेखाओं के बीच आप देखेंगे एक मुझे ऑफशूट दिख रहा है। दोस्तों, ऑफशूट क्या होता है? ऑफशूट होता है जब व्यक्ति काफ़ी अच्छा पैसा कमाता है, यानी ये दिखाता है कि इनके जीवन में इनको सडन ऐसी अचीवमेंट मिलेगी जो कि काफ़ी ज़्यादा, या तो दोस्तों जब ऑफशूट आता है तो दिखाता है कि या तो व्यक्ति को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलती है या फिर बना बनाया जो काम बहुत सालों से नहीं बन पाता ऐसा कोई काम बन जाता है, या फिर दोस्तों ऐसा इंसान उस एज में काफ़ी अच्छी लेवल की प्रॉपर्टी खरीद लेता है। ये एज होगी लगभग इनकी मेरे हिसाब से दोस्तों फोर्टी सेवन या फोर्टी एट में काफ़ी बड़ा ऑफशूट जा रहा है। दोस्तों बहुत ज़्यादा चांस होते हैं कि ऐसा इंसान प्रॉपर्टी खरीदता है या फिर ये गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रही है तो इस एज में गवर्नमेंट जॉब लग जाए, ऐसा हो भी सकता है। दोस्तों मैं ये एग्जैक्ट तो बता नहीं सकता कि क्या होने वाला है, लेकिन या तो कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी या ये जिस काम के लिए मेहनत कर रही है वो काम सफल हो जाएगा, या फिर कोई अच्छे खासे लेवल की प्रॉपर्टी खरीद लेंगे। और दोस्तों इनकी जीवन रेखा में कुछ नहीं है, बाकी चलती जा रही है। अगर हम बात करें धन रेखा के बारे में तो धन रेखा यहाँ से निकली, लेकिन धन रेखा पर आप देखेंगे ये इनकी धन रेखा है, इस पर एक राहु रेखा ने काटा, फिर एक कट लगा, फिर एक कट लगा, फिर एक कट लगा, फिर एक कट लगा। दोस्तों कट तो बहुत ज़्यादा लग रहा है। दोस्तों सबसे पहले ना राहु रेखाओं का उपाय करना चाहिए, बाद में ये जो भी काम करें वो काम बाद में होंगे, सबसे पहले राहु रेखाओं का उपाय। दोस्तों shaniparvat भी दबा हुआ है, इसके भी उपाय दूंगा, सूर्य के भी उपाय दूंगा। लेकिन दोस्तों इनके हाथ में मनी ट्रायंगल भी बन रहा है। तो दोस्तों ये दिखाता है कि ऐसा इंसान बुढ़ापे तक कितना अच्छा खासा पैसा कमा लेता है कि ऐसे इंसान का बुढ़ापा काफ़ी मज़े में जाता है। और मनी ट्रायंगल शो करता है कि ऐसे व्यक्ति को बुढ़ापे में कोई दिक्कत पैसे से रिलेटेड नहीं आती। तो दोस्तों मैंने इनके राइट हैंड का पाम का एनालिसिस कर दिया है, अब चलते हैं इनके लेफ्ट हैंड की तरफ। देखिए दोस्तों ये है इनका लेफ्ट हैंड। अगर हम लेफ्ट हैंड की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा कि इनका राइट एवं लेफ्ट हैंड दोनों सेम है। वैसा ही दबा हुआ सूर्य पर्वत, वैसा ही दबा हुआ shaniparvat, गहरी rahurekhaएं, सब कुछ दोनों हाथों में सेम है। तो दोस्तों जो मैंने उस हम का पाम का एनालिसिस किया है वही एनालिसिस इस पर भी लागू होता है। तो जो मैंने बातें उसमें बताई हैं वही इस हाथ पर भी लागू हो रही हैं। दोस्तों वही इनकी उन, उंगली भी हटके जा रही है। तो दोस्तों जो मैंने राइट हैंड में पाम बताई वही प्रॉब्लम इनके लेफ्ट हैंड में मुझे दिखाई दे रही है। मैंने इनके पाम का पूरा एनालिसिस कर दिया है। मैं आशा करता हूँ कि इनको उनके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को subscribe करें, नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारे आने वाली सारी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। और दोस्तों हमारे दूसरे YouTube channel learn and earn पर विजिट करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।